हेलो दोस्तों, welcome to our channel learn for job. आज के इस वीडियो में हम भारत के सभी मुख्य न्यायाधीशों के बारे में और उनके कार्यकाल के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। भारत में 1950 के पहले फेडरल कोर्ट यानी संघीय न्यायालय था, जो 1 अक्टूबर 1937 को अस्तित्व में आया था। तो 1937 से 1950 के बीच में चीफ जस्टिस थे दोस्तों मॉरिस ग्वेयर। इनका कार्यकाल 1 अक्टूबर 1937 से 25 अप्रैल 1943 तक रहा। एक्टिंग सीजीआई थे श्रीनिवास वरदाचारी। इनका कार्यकाल 25 अप्रैल 1943 से 7 जून 1943 तक रहा। थर्ड सीजीआई थे दोस्तों पैट्रिक स्पेंस। इनका कार्यकाल 7 जून 1943 से 14 अगस्त 1947 तक रहा। और लास्ट थे एच जे कानिया, जो 14 अगस्त 1947 से 26 जनवरी 1950 तक फेडरल कोर्ट के लास्ट सीजीआई और Supreme_Court के फर्स्ट सीजीआई रहे थे। तो दोस्तों अब हम 1950 के बाद से यानी Supreme_Court के 1950 से लेकर अब तक के मुख्य न्यायाधीशों की लिस्ट देखेंगे। और आपको मैं बता दूं, अगर आप चीफ जस्टिस के बारे में डिटेल में जानकारी चाहते हैं, जैसे कि उनके कार्यकाल, उन्हें कौन अपॉइंट किया था, उनके समय में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट केसेस हुए थे, तो आप इन दो पार्ट्स के वीडियो को आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक पर क्लिक करके जरूर देखिएगा। केवल चीफ जस्टिस के नाम और उनके कार्यकाल के बारे में शॉर्ट में बताई हूँ कि अगर किसी को केवल नाम और उनके कार्यकाल के बारे में जानना हो तो ये इस वीडियो को देख सकते हैं, और जिन्हें डिटेल में जानकारी चाहिए होगी वो उन दोनों वीडियो को देख सकते हैं। तो Supreme_Court के फर्स्ट चीफ जस्टिस थे दोस्तों हरिलाल जय किशुन दास कनिया। इनका कार्यकाल 26 जनवरी 1950 से 6 नवंबर 1951 तक रहा था और इनको अपॉइंट भारत के राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा किया गया था। इनके बाद सर्वोच्च न्यायालय के दूसरे मुख्य न्यायाधीश एम पी शास्त्री थे। इनका सीजीआई का टर्म 7 नवंबर 1951 से 3 जनवरी 1954 तक रहा। दोस्तों मेहर चंद महाजन भारत के सर्वोच्च न्यायालय के तीसरे न्यायाधीश थे। इनका कार्यकाल 4 जून उन्नीस सौ चौवन से 22 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन तक रहा। भारत के चौथे मुख्य न्यायाधीश बिजन कुमार मुखर्जी थे। इनका कार्यकाल 23 दिसंबर उन्नीस सौ चौवन से 31 जनवरी उन्नीस सौ छप्पन तक रहा। इनके बाद पांचवें सीजीआई सुधीर रंजन दास थे। इनका कार्यकाल 1 फरवरी उन्नीस सौ छप्पन से 30 सितंबर उन्नीस सौ उनसठ तक रहा था। भारत के छठवें मुख्य न्यायाधीश भुवनेश्वर प्रसाद सिन्हा थे। ये 1 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ से 31 जनवरी उन्नीस सौ चौसठ तक भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के पद पर कार्यरत थे। दोस्तों सातवें चीफ जस्टिस पीबी गजेंद्र गडकर थे। इनका कार्यकाल 1 फरवरी उन्नीस सौ चौसठ से 15 मार्च उन्नीस सौ छियासठ तक रहा। दोस्तों अमल कुमार सरकार सर्वोच्च न्यायालय के आठवें मुख्य न्यायाधीश थे। इनका सीजीआई टर्म 16 मार्च उन्नीस सौ छियासठ से 29 जून उन्नीस सौ छियासठ तक रहा था और इनको अपॉइंट डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन के द्वारा किया गया था। भारत के नौवें मुख्य न्यायाधीश कोका सुब्बा राव थे। इनका कार्यकाल 30 जून उन्नीस सौ से 11 अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ तक रहा। और दोस्तों, इनके द्वारा दिया गया मोस्ट फ़ेमस जजमेंट था Golaknath versus state of Punjab, जो आपको मैंने उस वीडियो में डिटेल में बताया है। इनके कार्यकाल के बाद दोस्तों, भारत के दसवें मुख्य न्यायाधीश थे कैलाश नाथ वांचू। इनका कार्यकाल 12 अप्रैल उन्नीस सौ सड़सठ से 24 फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ तक रहा। भारत के ग्यारहवें मुख्य न्यायाधीश मोहम्मद हिदायतुल्ला थे। इनका कार्यकाल 25 फरवरी उन्नीस सौ अड़सठ से 16 दिसंबर 1970 तक रहा। और आपको बता दूँ, ये भारत के पहले मुस्लिम मुख्य न्यायाधीश थे। सर्वोच्च न्यायालय के बारहवें मुख्य न्यायाधीश जयंती लाल छोटेलाल शाह थे। इनका कार्यकाल 17 दिसंबर 1970 से 21 जनवरी 1971 तक रहा। इनके बाद दोस्तों भारत के तेरहवें मुख्य न्यायाधीश रहे सर्वमित्र सिकरी। इनका कार्यकाल 22 जनवरी 1971 से 25 अप्रैल 1973 तक रहा और इनको अपॉइंट राष्ट्रपति वीवी गिरी के द्वारा किया गया। दोस्तों Kesavananda Bharati versus state of Kerala मुख्य न्यायाधीश के रूप में इनके कार्यकाल के दौरान एक मेजर डिसीज़न था। भारत के चौदहवें मुख्य न्यायाधीश दोस्तों अजीत नाथ रे थे। इनका कार्यकाल 26 अप्रैल 1973 से 27 जनवरी 1977 तक रहा। दोस्तों मिर्ज़ा हमीदुल्ला बेग भारत के सर्वोच्च न्यायालय के पंद्रहवें न्यायाधीश रहे। इनका सीजीआई का कार्यकाल 29 जनवरी 1977 से 21 फरवरी 1978 तक रहा। भारत के सोलहवें मुख्य न्यायाधीश why we Chandrachud थे। इनका पूरा नाम यशवंत विष्णु चंद्रचूड़ था। इनका कार्यकाल 22 फरवरी 1978 से 11 जुलाई 1985 तक रहा। दोस्तों पी एन भगवती भारत के सत्रहवें मुख्य न्यायाधीश थे और ये 12 जुलाई 1985 से 20 दिसंबर 1986 तक उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रहे। भारत के अठारहवें मुख्य न्यायाधीश थे रघुनंदन स्वरूप पाठक। इनका सीजीआई टर्म 21 दिसंबर 1986 से 18 जून उन्नीस सौ नवासी तक रहा। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के उन्नीसवें मुख्य न्यायाधीश ई एस वेंकटरमैया थे और इनको अपॉइंट राष्ट्रपति रामास्वामी वेंकटरमन के द्वारा किया गया था। भारत के बीसवें मुख्य न्यायाधीश एस मुखर्जी थे। ये 18 दिसंबर उन्नीस सौ नवासी से 25 सितंबर 1990 तक उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश रहे। दोस्तों 21वें सीजीआई रंगनाथ मिश्र थे। इनका सीजीआई टर्म 26 सितंबर 1990 से 24 नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे तक रहा। भारत के 22वें मुख्य न्यायाधीश के एन सिंह थे। इनका सीजीआई का कार्यकाल 25 नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे से 12 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे तक रहा। दोस्तों, भारत के तेईसवें मुख्य न्यायाधीश मधुकर हीरालाल कनिया थे। इनका कार्यकाल 13 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यानवे से 17 नवंबर उन्नीस सौ बानवे तक रहा और बार इनका बॉम्बे हाई कोर्ट था। दोस्तों, चौबीसवें सीजीआई रहे ललित मोहन शर्मा। इनका कार्यकाल 18 नवंबर उन्नीस सौ बानवे से 11 फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे तक रहा और इनको अपॉइंट राष्ट्रपति शंकर दयाल शर्मा के द्वारा किया गया था। भारत के पच्चीसवें मुख्य न्यायाधीश एम एन वेंकटचलैया थे। इनका कार्यकाल 12 फरवरी उन्नीस सौ तिरानवे से 24 अक्टूबर उन्नीस तक रहा। अजीब मुसब्बर अहमदी भारत के 26वें मुख्य न्यायाधीश थे। इनका कार्यकाल 25 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरानवे से 24 मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे तक रहा। भारत के 27वें मुख्य न्यायाधीश जगदीश शरण वर्मा थे और दोस्तों इनका कार्यकाल 25 मार्च उन्नीस सौ सत्तानवे से 17 जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानवे तक रहा। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के 28वें मुख्य न्यायाधीश मदन मोहन पुंछी थे। इनका सीजीआई का कार्यकाल 18 जनवरी उन्नीस से 9 अक्टूबर उन्नीस तक रहा। भारत के उनतीसवें मुख्य न्यायाधीश दोस्तों आदर्श सिंह आनंद थे। इनका सीजीआई टर्म 10 अक्टूबर उन्नीस से 31 अक्टूबर 2001 तक रहा। दोस्तों तीसवें सीजीआई सैम फिरोज भरूचा थे। इनका कार्यकाल 1 नवंबर 2001 से 5 मई 2002 तक रहा। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के इकतीसवें मुख्य न्यायाधीश भूपेंद्र नाथ कृपाल थे और इनको अपॉइंट राष्ट्रपति के आर नारायणन के द्वारा किया गया था। भारत के बत्तीसवें मुख्य न्यायाधीश गोपाल बल्लभ पटनायक थे। इनका कार्यकाल 8 नवंबर 2002 से 18 दिसंबर 2002 तक रहा और इनको अपॉइंट राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा किया गया था। इनके बाद विश्वेश्वर नाथ खरे भारत के तैंतीसवें मुख्य न्यायाधीश थे। इनका कार्यकाल 19 दिसंबर 2002 से 1 मई 2004 तक रहा। भारत के चौंतीसवें मुख्य न्यायाधीश एस राजेंद्र बाबू थे। इनका कार्यकाल 2 मई 2004 से 31 मई 2004 तक ही रहा था। दोस्तों, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के पैंतीसवें मुख्य न्यायाधीश रमेश चंद लाहोटी थे और इन्होंने भी भारत के राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। दोस्तों, योगेश कुमार सबरवाल भारत के छत्तीसवें मुख्य न्यायाधीश थे। इनका सीजीआई टर्म 1 नवंबर 2005 से 13 जनवरी 2007 तक रहा। भारत के सैंतीसवें मुख्य न्यायाधीश के जी बालकृष्णन थे। इनका सीजीआई का कार्यकाल 14 जनवरी 2007 से 11 मई 2010 तक रहा। भारत के अड़तीसवें मुख्य न्यायाधीश सरोज होमी कापड़िया थे और इन्होंने भारत की पहली महिला राष्ट्रपति प्रतिभा पाटिल द्वारा मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली। दोस्तों, उनतालीसवें सीजीआई रहे अल्तमास कबीर और इनका टर्म 29 सितंबर 2012 से 18 जुलाई 2013 तक रहा। भारत के 40वें मुख्य न्यायाधीश पी सतशिवम थे और इनको अपॉइंट राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी के द्वारा किया गया था। दोस्तों, राजेंद्र मल लोढ़ा भारत के इकतालीसवें मुख्य न्यायाधीश रहे। इनका सीजीआई कार्यकाल 27 अप्रैल 2014 से 27 सितंबर 2014 तक रहा। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के बयालीसवें मुख्य न्यायाधीश एच एल दत्तू थे। इनका कार्यकाल 28 सितंबर 2014 से 2 दिसंबर 2015 तक रहा। दोस्तों, तैतालीसवें सीजीआई रहे तीरथ सिंह ठाकुर। इनका कार्यकाल 3 दिसंबर 2015 से 3 जनवरी 2017 तक रहा। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के चौवालीसवें मुख्य न्यायाधीश जगदीश सिंह खेहर थे।
और इनका कार्यकाल 4 जनवरी 2017 से 27 अगस्त 2017 तक रहा। दोस्तों, ये सिख समुदाय के पहले सीजीआई रहे। इनकी सेवानिवृत्ति के बाद भारत के 45वें मुख्य न्यायाधीश रहे दीपक मिश्रा और इन्होंने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के समक्ष 28 अगस्त 2017 को शपथ ग्रहण किया और इनका कार्यकाल समाप्त हुआ 2 अक्टूबर 2018 को। भारत के छियालीसवें सीजीआई रहे ranjan gogoi. इनका कार्यकाल 3 अक्टूबर 2018 से 17 नवंबर 2019 तक रहा। दोस्तों, भारत के सैतालीसवें मुख्य न्यायाधीश शरद अरविंद बोबड़े थे। इनका कार्यकाल 18 नवंबर 2019 से 23 अप्रैल 2021 तक रहा। और दोस्तों, भारत के 48वें और वर्तमान मुख्य न्यायाधीश nv ramana, इनका पूरा नाम नुथालपति वेंकट रमन्ना है। इनका जन्म 27 अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन को आंध्र प्रदेश के कृष्णा ज़िले में हुआ था और इन्होंने भारत के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा 24 अप्रैल 2021 को मुख्य न्यायाधीश के रूप में शपथ ली और बार इनका आंध्र प्रदेश हाई कोर्ट था। दोस्तों, इनके बारे में डिटेल में मैं इसलिए बताई हूँ क्योंकि उस वीडियो में 47 CJI के बारे में ही बताई थी। nv ramana हाल ही में सीजीआई बने हैं तो इसलिए इनके बारे में मैं यहाँ पर कवर कर रही हूँ। तो दोस्तों, आपको मैं फिर से बता दूँ, अगर आप डिटेल में जानकारी चाहते हैं तो आप इन दोनों वीडियो को ज़रूर देखिएगा और अगर आपको इस शॉर्ट में जानकारी पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। आपके जो भी फीडबैक हो उसे कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलिएगा। और दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।